आप देख रहे हैं वीत अंसार दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे कि शीर राम के बगवान होने पर किसको था शक और क्यों है लेकिन दोस्तों से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि आप हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले देख सके हैं दोस्तों साथ या बैल आइकन को दबाने ना भूलिएगा ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि रमायन हिंदु धर्म के प्रमुक गरंतों में से एक है जिसके बारे में बहुत से लोग जानते हैं और मानते भी हैं हिंदु धर्म के इस गरंद के रचयता तुलसिदास जी है लेकिन क्या आप जानते हैं कि तुलसिदास जी से पहले किसी ने पूरी राम कथा का परचार किया था जी हाँ दोस्तों तो दोस्ता जवेजन सार आपको बताने जा रहा है तुलसिदास के इलावा आखिरवे कौन थ कथा माता पारवती को सुना रहे थे ठीक उसी समय वहां एक कव्वा आ पहुंचा और पूरी कथा सुन ली ऐसी माननेता है कि उसी कोई का पुन जर्म काग भुक्षंडी के रूप में हुआ था जिने पूर्व जर्म में भगवान शंकर के मुख से सुनी राम कथा पूरी अध्यात्म रमायन के नाम से विख्यात होई राम कथा का परचार प्रसार जोरों से हुआ और भगवान शंकर के मुख से निकली श्री राम की पवित्र कथा अध्यात्म रमायन के नाम से लोगों में विख्यात होई काग भुक्षंडी कैसे बने कोवा सबसे पहला सवाल यह है कि आखिर काग भुक्षंडी कौन थे और वे कोवा कैसे बन गए बता दे कि काग भुक्षंडी का रमायन की गाता से रिष्टा लोमश रिशी परमतपस्वी तथा विद्वान थे वहें इन्हें पुरानों में अमर माना गया है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि लोमस रिशी बड़े बड़े रोमों वाले थे इन्होंने भगवान शिर्ष से यह वर्दान पाया था कि एक कल्प के बाद मेरा एक रोम गिरे और इस परकार जब मेरे शरीर के सारे रोम गिर जाएं तब ही मेरी मुलत्ती हो तो दोस्ता आगे हम आपको बताएंगे श्री राम और नागपाश के संबंद के वारे में कहा जाता है कि जब रावन के पुत्र मेगनात ने श्री राम से युद करते हुए उन्हीं नागपाश से बांद दिया था और तब देवरशी नागपाश के कहने पर गिररज गरुड ने नागपाश के सबी नागव को खाकर श्री राम को नागपाश के बंदन से मुट किया था वहीं भगवान राम के इस तरह नागपाश में बन जाने पर गरुड को उनके भगवान होने पर संधे हो गया था कागभुशंडी के पास भीज दिया अंत में कागभुशंडी ने राम के चरिक्त्र की पवित्र कथा सुनाकर गरुड के संदे को तूर किया था तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि वालमिकी को रमायन लिखने की प्रेणग कब और कैसे मिली कहते हैं कि वैदिक साहित्य के बाद जो राम कथाएं लिखी गई हैं उनमें बालमिकी रामायन सर्वोपरी है यूँ तो बालमिकी श्री राम के समकालीन थे और उन्होंने रामायन तब लिखी थी जब रावन के बद के बाद श्री राम का राजबिशिक हो चुका था एक दिन की बात है जब वेवन में हेशी भारद्वाज के साथ गूम रहे थे और उन्होंने एक बाग द्वारा ओंच पक्षी को मारे जाने की दिल दुखाने वाली गट्ना देखी और तभी उनके मन में एक शलोक फूर पड़ा कहते हैं कि इस गट्ना से उन्होंने रमायन लिखने की प्रेणा ली थी बतादे कि यह इसी कल्प की कता है और यही प्रमानिक भी है कि वालमिकी जी ने रामजन संबंदि गट्ना चक्र को अपने जीवन काल में स्वैम देखा या सुना बस इसलिए उनकी रमायन सत्य से कहीं लेकिन उनकी रमायन के सिर्फ छेही कान थे वहीं उत्तरकान को बोदकाल में जोडा गया था गया था इन सवालों के जवाब आज भी खोजे जाते हैं अद्बुत रमायन संस्कित भाषा में रचित 27 स्वर्गों का कावे विशेश है। कहा जाता है कि इस ग्रंद के प्रनेता भी वालमिकी थे। किन्तु शोद करताओं के अनुसार इसकी भाषा और रचना से लगता है कि किसी बहुत परवर्दी कवी ने इसका प्रनायन किया है। अर्थात अब यह बालमिकी ग्रित नहीं रही। तो क्या बालमिकी यह चाहते थे कि मेरी रमायन में विवादित विशे ना हो। क्योंकि वे रमायन को एक मर्यादा प्रोशोत्तम के रूप में ही स्थापित करना चाहते थे। पुरानी कथाओं के नुसार लोमस्रिशी के शाप के चलते काग भुक्षंडी कोवा बन गए थे। लोमस्रिशी ने शाप से मुक्त होने के लिए उन्हें राम मंत्र और इच्छा मिर्ट्यू का वर्दान दिया गया था। दूसरी और कोवे के रूप में उन्होंने अपना संपूर्ण जिवन व्यतीत किया। वालमिकी से पहले ही काग भुक्षंडी ने रमायन की राज करुड को सुना दी थी। तो सारे बगजल मिलकर कहें जये श्रीनाव। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो अगर पसंद आया तो आप इसे लाइट और कमेंट जलूर कीचेगा। हम जल्दी लोटेंगे के नए और रोमाचक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद।